अस्सलाम वालेकुम everyone, this is Mohammad Nafees and welcome to 5G EDUCATORS YouTube channel guys. तो गाइस आज की इस वीडियो में मैं आपको सिखाने जा रहा हूँ shotcut video editor. Shotcut video editor बिल्कुल फ्री और open source video editor है और बहुत ही अच्छा और क्वालिटी का वीडियो एडिटर है जिससे आप अपनी यूट्यूब वीडियोस को ईजिली एडिट कर सकते हैं। तो गाइस किस तरह इसको डाउनलोड करेंगे, सबसे पहले आपने कर लेना है क्रोम को ओपन। यहाँ पे आपने लिखना है डाउनलोड shotcut या shotcut, ऐसे आपने लिख देना है shotcut डाउनलोड। आपने सर्च बार में ये लिखना है, सिंपल एंटर करना है। हमारे पास जो फर्स्ट वाली लिंक है ये हमारे पास देखें कि फर्स्ट वाला लिंक हमारे पास आ गया है डाउनलोड shotcut. इस पर आपने क्लिक करनी है। लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में भी रख दूंगा। यहाँ से आपने जाके अपनी विंडोज़, मैक या लिनक्स के लिए आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ से आपने क्लिक करनी है ऑल पे। जब ऑल पे आप क्लिक करेंगे तो विंडोज़ के लिए, मैकोस के लिए और इसी के साथ हमारे पास लिनक्स के लिए हमारे पास यहाँ पे मौजूद है। आप यहाँ से सिंपल विंडोज़ इंस्टॉलर पे क्लिक करें, साइट वन से या साइट टू से विंडोज़ इंस्टॉलर पर क्लिक करें तो आपकी डाउनलोडिंग जो है वो स्टार्ट हो जाएगी। तो गाइस इंस्टॉलेशन करने के बाद जब हमने इसको ओपन कर लिया, अब हम सीखते हैं how to perform basic interface और project settings in shotcut. तो गाइस यहाँ पे हमारे पास स्क्रीन पे देखें तो हमारे पास यहाँ पे लिखा आ रहा है न्यू प्रोजेक्ट। किस तरह हम न्यू प्रोजेक्ट्स को ओपन करते हैं, यहाँ पे आपने क्या करना है कि सिंपली आपने अपने प्रोजेक्ट का नाम लिखना है। यहाँ से आपने नाम लिख दिया, मैं लिख देता हूँ N A F W E S, मैंने ऐसे नफीस लिख दिया। ऊपर आपने बताना है प्रोजेक्ट का फोल्डर, किस फोल्डर में आप अपना प्रोजेक्ट स्टोर करना चाहते हैं। यहाँ पे मैं प्रोजेक्ट को डेस्कटॉप पे स्टोर करवा लेता हूँ यहाँ पे, और इसको मैं कर लेता हूँ सिलेक्ट फोल्डर पे क्लिक। इसके बाद यहाँ पे लिखा हुआ है ऑटोमेटिक, ऑटोमेटिक वीडियो मोड है, ऑटोमेटिक, इसको आपने क्लिक करनी है और यहाँ पे आपने सेलेक्ट करना है टेन एटी पी। यहाँ पे आपने टेन एटी पी और थर्टी फ्रेम्स पर सेकंड को सिलेक्ट करना है। यहाँ से आप जूम करके मैं आपको दिखा देता हूँ, H D ten eighty P thirty F P S, ये आपने सेलेक्ट कर लेना है। और इसको सिलेक्ट करने के बाद आपका जो प्रोजेक्ट है वो उसको आपने क्या करना है, सिंपल स्टार्ट पे क्लिक कर देनी है। जैसे ही आप स्टार्ट पे क्लिक करेंगे तो वो हमारा जो प्रोजेक्ट है वो यहाँ पे आ जाएगा रिसेंट में, और ये प्रोजेक्ट हमारा जो है वो स्टार्ट हो जाएगा। सो गाइज अब हम सीखेंगे how to import media और वीडियो और images file in our shotcut video editor. तो गाइज सबसे पहले आप इसमें अगर आप मीडिया अपनी कोई वीडियो इंपोर्ट करना चाहते हैं तो आपने क्या करना है कि यहाँ पे हमारे पास ऊपर एक फाइल की ऑप्शन बनी हुई है, open file, open a video, audio और इमेज फाइल। यहाँ पे आपने आगे करनी है सिंपल क्लिक। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे हमारे पास एक ब्राउज की ऑप्शन आ जाएगी। यहाँ से आप अपनी कोई भी वीडियो जो है वो यहाँ पर इंसर्ट करवा सकते हैं। अभी मैं let's suppose के यहाँ से अपनी एक वीडियो को इंसर्ट करवा लेता हूँ। ये भी एक वीडियो है, इसको मैंने सिंपल ओपन किया, ये जो है वो इंसर्ट हो जाएगी। यहाँ पे इंसर्ट हो गई, इसको मैं भी कैंसिल यहाँ से कर देता हूँ। ठीक है, ये हमारे पास वीडियो आ गई है। अब इसको हम ट्रैक पे लेके आना चाहते हैं। यहाँ पे हमारे पास वीडियो ट्रैक होता है, यहाँ पे हमारे पास टाइमलाइन है, ये हमारे पास टाइमलाइन है और ऊपर ये हमारी वीडियो शो हो रही है। आप इसकी जो वीडियो को कम छोटा या बड़ा भी कर सकते हैं। यहाँ से इस तरह इसको आप पुल करके वीडियो को छोटा, फ्रेम को छोटा भी कर सकते हैं और यहाँ से इसको बड़ा भी कर सकते हैं। ठीक है, इसके बाद अगर आप इसको लेके आना चाहते हैं ट्रैक पे तो आपने सिंपल वीडियो पे आके क्लिक करनी है और यहाँ से इसको ड्रैग करके यहाँ पे आपने नीचे ट्रैक पे इस तरह लेके आ जाना है, इंसर्ट करना है तो हमारी जो वीडियो है वो ट्रैक पे आ जाएगी लाइक this. तो गाइज वीडियो को ट्रैक पे लेके आने के बाद अब हम सीखेंगे how to trim और split our video in shortcut video editor. तो गाइज सबसे पहले देखेंगे यहाँ पे आप ट्रैक का जो साइज़ है इसको जूम भी कर सकते हैं, जूम इन, जूम आउट और जूम इन भी कर सकते हैं। अगर इसको मैं कम जूम करता हूँ, यहाँ से इसकी वैल्यू यहाँ से मैं कम कर देता हूँ तो हमारा जो ट्रैक के वीडियो है उसका साइज़ कम हो जाएगा। यहाँ से आप ट्रैक की वीडियो का साइज़ जो है वो टाइमलाइन का साइज़ जो है वो इंक्रीज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप देखते हैं कि मैं यहाँ तक अभी आके बोलना मैंने शुरू किया है यहाँ से, ठीक है। मैंने let's suppose कि इससे पीछे मैंने कुछ आपके बैठा हूँ चेयर पे और अपना माइक वगैरह सेट किया है। आप चाहते हैं कि इससे पिछली वाली वीडियो जो है वो ट्रिम हो जाए तो आपने क्या करना है, यहाँ पे आपने अपने टाइम बार को लेके आ जाना है। यहाँ पे मैं देखें लेके आ गया अपने टाइम बार को। इसके बाद ऊपर हमारे पास एक ये देखेंगे एक बटन बना हुआ है स्प्लिट एट प्ले हेड, यानी कि आप डायरेक्ट एस प्रेस करके यानी कि shotcut की एस प्रेस करें या इस पर आगे क्लिक करें तो आपकी जो वीडियो है वो दो पार्ट्स में डिवाइड हो जाएगी। ये एक पार्ट है और ये एक पार्ट है। ये वाला जो पार्ट है वो मेरा अनरिक्वायर्ड पार्ट है क्योंकि इसमें मैं आके सिंपल देखें कि चेयर पे बैठ रहा हूँ और अभी मैंने कुछ भी यहाँ पे सही से बोला नहीं होगा, ठीक है। अभी ये देखें, इसको आप डिलीट करना चाहते हैं तो आपने इस पर आके क्लिक करनी है। आप इसको इस पर राइट क्लिक करके यहाँ से रिमूव कर सकते हैं या डायरेक्ट अपनी shotcut की एक्सप्रेस करके भी इसको डिलीट कर सकते हैं, ठीक है। अभी मैं इसको दोबारा लेके आता हूँ, दोबारा आपको बता देता हूँ। इस पर आपने राइट क्लिक की और रिमूव या एक्स आपने प्रेस किया तो हमारा जो पार्ट है वो रिमूव हो गया और हमारी वीडियो की स्टार्टिंग जो है वो अब ठीक हो चुकी है। अब मैं अपनी सही तरीके से अपनी वीडियो की स्टार्टिंग कर सकता हूँ। अब सेकेंड बात यह है कि अगर हमारे पास कोई लास्ट पे मिस्टेक हो जाती है तो आप यहाँ से वीडियो को स्प्लिट करके एंड से भी डिलीट करवा सकते हैं। लेकिन अगर वीडियो हो जाए सेंटर में, हमारे पास बोलते कोई हमसे मिस्टेक हो जाती है, डेफिनेटली यार बंदे से मिस्टेक हो जाती है बोलते हो, तो मैं चाहता हूँ कि यहाँ पे मेरे पास मिस्टेक हुई है, आपने अपनी टाइम बार को, ये जो टाइम बार है, आपने अपनी टाइम बार को मिस्टेक वाली जगह पे लेके आना जहाँ से आपकी मिस्टेक शुरू हुई है। यहाँ पे आपने क्या करना है, split in at play head, यानी कि वीडियो जो है वो दो हिस्सों में होगी। अब यहाँ से मैंने बोलते हुए मिस्टेक की है यहाँ तक, यानी कि इतना हिस्सा जो है वो मेरा मिस्टेक में गुजरा है, ये वाला जो हिस्सा है जो कि मैं आपको जूम करके दिखा रहा हूँ। Let's suppose कि ये मिस्टेक हुई है, यहाँ से पहले मैंने एक दफ़ा प्ले हेड स्प्लिट किया, अब यहाँ पे भी मैं इसको स्प्लिट करता हूँ, ये मैंने इसको स्प्लिट कर दिया। अब वीडियो का जो सेंटर वाला पार्ट है ये मेरा जो है वो मैंने गलत बोल दिया था, यानी कि मैंने कुछ इसमें मिस्टेक कर दी थी। तो इसको आपने क्या करना है, सिंपली एक्सप्रेस करके भी इसको डिलीट कर सकते हैं या आप इसको राइट क्लिक करके रिमूव भी कर सकते हैं। मैंने इसको रिमूव कर दिया। आप देखेंगे वीडियो के हमारे दो हिस्से हो गए हैं और जो हमारा अनरिक्वायर्ड पार्ट था, जो जिसमें मैंने मिस्टेक की थी वो मैंने डिलीट कर दिया है, ठीक है।
सो गाइज अब हम सीखेंगे how to add background music in shotcut video editor. तो गाइज सबसे पहले आपने क्या करना है कि यहाँ पे आपने राइट क्लिक करनी है आके आपने यहाँ पे, और यहाँ पे लिखा हुआ है ट्रैक ऑपरेशंस। यहाँ पे आपने अपना ट्रैक ऑपरेशन में जब आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे लिखा हुआ है add audio track. Control U से आप डायरेक्ट भी इसको लेके आ सकते हैं। आपने यहाँ पे अगेन देख लें, आपने राइट क्लिक की और यहाँ पे ट्रैक ऑपरेशंस लिखा हुआ है, यहाँ पे आपने करना है ऐड ऑडियो ट्रैक, इस पर आपने क्लिक कर दी, हमारे पास ऑडियो ट्रैक जो है वो नीचे आ जाएगा। अब आपने क्या करना है, ओपन फाइल पर क्लिक करनी है, अपना ऑडियो फाइल को यहाँ पर लेके आने के लिए ओपन फाइल पर क्लिक की और कोई भी अपनी ऑडियो फाइल जो कॉपीराइट फ्री है उसको आपने सेलेक्ट कर लेना है। हमारे पास ये देखें कि वीडियो ऑडियो जो है वो हमारी इंसर्ट हो गई है। इसको आपने यहाँ से पकड़ के यहाँ पे लेके आ जाना है आपने अपने ऑडियो ट्रैक पे, ठीक है। यहाँ पे मैंने कर दिया ओवरराइट सिंपल। तो गाइस हमारा जो ऑडियो है वो यहाँ पे आ चुका है। अब अब हम देखेंगे कि इसका जो वॉल्यूम है वो काफ़ी ज़्यादा होगा, वो हम किस तरह इंक्रीज़ करेंगे। ऑडियो का जो वॉल्यूम है वो किस तरह इंक्रीज़ करते हैं। यहाँ पे आपने अपनी ऑडियो फाइल को सिलेक्ट करना है। ये हमारी ऑडियो फाइल यहाँ तक ही है, ठीक है, बाकी जो ट्रैक है वो एम्प्टी है। ऑडियो फाइल को सिलेक्ट करें, इसके बाद आपने इस जगह पे फिल्टर्स में आ जाना है, ठीक है, फिल्टर्स में आना है। यहाँ पे आके प्लस बटन पे आपने क्लिक क्लिक करनी है। यहाँ पे लिखा हुआ है ऐड फिल्टर। यहाँ पे अगेन देख लें, आपने अपनी ऑडियो फाइल को सिलेक्ट किया, फिल्टर्स पे क्लिक की, यहाँ पे हमारे पास प्लस साइन है, इस पे आपके आपने क्लिक करनी है और यहाँ से आपने लिखना है वॉल्यूम। वॉल्यूम कम करना चाहते हैं तो आपने वॉल्यूम लिखना, तो हमारे पास आ जाएगा गेन एंड वॉल्यूम का एक फ़िल्टर आ जाएगा, ये हमारे पास यहाँ पे आ जाएगा। यहाँ पे हमारे पास नीचे लिखा हुआ है लेवल्स, यहाँ पे आपने इसका लेवल जो है वो कम कर लेना है। यहाँ से आपने इसकी ऑडियो की जो आवाज़ है वो वॉल्यूम जो है वो कम हो जाएगा और आप बैकग्राउंड म्यूज़िक के तौर पे अपनी कोई भी जो ऑडियो है उसको यूज़ कर सकते हैं। यहाँ से हमारे पास ये होगा कि किस तरह हम अपना बैकग्राउंड म्यूज़िक जो है वो अप्लाई करते हैं। जी हाँ गाइस, बैकग्राउंड म्यूज़िक को अप्लाई करने के बाद यहाँ पे हम देखें तो हमारी वीडियो की जो ड्यूरेशन है वो काफ़ी लेंथी है, लेकिन हमारा ऑडियो फाइल जो है वो यहाँ तक ही है। आपने क्या करना है कि यहाँ से आप ट्रिम भी करवा सकते हैं, यहाँ से आप split at the play head करके अपनी तमाम वीडियो को डिलीट भी कर सकते हैं। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि ये वॉल्यूम जो आपका आपने अप्लाई किया है ये बार बार अपनी बैकग्राउंड पर आपके चलता रहे तो आपने इस पर आकर राइट क्लिक करनी है, इस यहाँ से आपने करना है कंट्रोल सी और यहाँ पर अगेन कर देना है कंट्रोल वी, यानी कि पेस्ट कमांड यहाँ पे लगा देनी है आपने। हमारे पास ये देखें म्यूज़िक इस तरह पेस्ट होता जाएगा, ठीक है। इस तरह आप जितना भी म्यूज़िक आप यहाँ पे अप्लाई करना चाहें इस तरह अपनी तमाम वीडियो के लिए अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे आप देखें कि एंड पे हमारे पास यहाँ पे ज़्यादा आ गई है, यहाँ से आपने split at the play head करना है और ये जो एंड वाला पार्ट है इसको लेवल करने के लिए आपने यहाँ पे इसको कर देना है रिमूव, ठीक है। ये हमारे पास रिमूव हो गया और हम अब हमारी वीडियो और ऑडियो की जो है वो लेंथ जो है वो तकरीबन सेम हो चुकी है।
जी हाँ गाइस, तो अब मैं आपको सिखाने जा रहा हूँ how to apply fade in fade out effect in shotcut video editor. तो गाइस ये हमारा वीडियो क्लिप है, या आप ऑडियो या वीडियो क्लिप किसी पे भी आप फेड इन या फेड आउट इफेक्ट अप्लाई कर सकते हैं। मैं आपको वीडियो पे सिखा देता हूँ और सेम ही प्रोसेस जो है वो ऑडियो के लिए होगा। तो फेड इन इफेक्ट अप्लाई करने के लिए आपने अपने वीडियो के क्लिप को सिलेक्ट कर लेना है, आपने आना है फिल्टर्स पे और यहाँ पे आपने आके प्लस साइन पे करनी है क्लिक। ठीक है, यहाँ से प्लस साइन पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे यहाँ पे आपने लिखना है फेड इन। ठीक है, फेड इन ऑडियो का भी इफेक्ट मौजूद है, फेड इन वीडियो का भी इफेक्ट मौजूद है। फेड इन पे मैंने क्लिक की, यहाँ पे हमारे पास यहाँ पे ड्यूरेशन दे रहा है कि कितनी देर आप वीडियो को फेड करना चाहते हैं। फेड कहते हैं कि हमारी जो वीडियो पहले डार्क है उसके बाद हमारी वीडियो स्क्रीन पे आए। अभी मैं आपको तीन सेकंड अप्लाई करके दिखाता हूँ, ठीक है, ताकि आपको इसकी कंप्लीट जो है वो समझ आ जाए। यहाँ पर आगे तीन सेकंड कर लेता हूँ, ये तीन सेकंड हो गए हमारे। तो अब यहाँ पे आप देखें कि वीडियो जो है वो तीन पहले ब्लैक रहेगी, उसके बाद तीन सेकंड बाद हमारी जो वीडियो है वो वाइट होगी। ठीक है, अभी मैं इसको स्टार्ट पे लेके आता हूँ, तो मैं प्ले करता हूँ। जैसे प्ले करूँगा तो तीन सेकंड बाद हमारी जो वीडियो है वो फेड इन जो है वो ख़त्म होगी, यानी कि वो फुल वाइट हो जाएगी। इसी तरह आप फेड आउट इफेक्ट अप्लाई कर सकते हैं। आपने प्लस साइन पे क्लिक करनी है, यहाँ पे आपने लिखना है फेड आउट, तो हमारे पास फेड आउट वीडियो का जो है वो वीडियो और ऑडियो दोनों का इफेक्ट मौजूद है। इस पे आपने करनी है क्लिक और जितनी ड्यूरेशन के लिए आप अपनी वीडियो को फेड आउट करना चाहते हैं, पहले हमारे पास वीडियो वाइट है उसके बाद डार्क होती होती ख़त्म हो जाए, वो आपने यहाँ पे सेकंड्स भी सिलेक्ट कर लेने हैं और उसी तरह अप्लाई कर लेना है। यहाँ पे आप और भी एक प्रोसेस कर सकते हैं, आपने क्लिप को सिलेक्ट करना है और की फ्रेम्स पे क्लिक करनी है। की फ्रेम्स पे आप क्लिक करेंगे तो हमारे पास जो है वो फ्रेम जो है वो सिलेक्ट हो जाएगा। यहाँ से मैं जूम थोड़ा सा कम कर लेता हूँ। ठीक है, अब हम देखेंगे की फ्रेम्स जो हमारे पास एंड पे हमारे पास एक छोटा सा डॉट भी आ रहा है। यहाँ पे अभी मैंने फेड आउट को सिलेक्ट किया हुआ है, पहले मैं फेड इन को सिलेक्ट करके आपको दिखा देता हूँ। फिल्टर आपने सिलेक्ट करना है फेड इन, तो हमारे पास यहाँ पे एक छोटा सा डॉट आ रहा है। ठीक है, ये देख लें स्क्रीन पे। इसको अगर आप ऐसे करेंगे तो आपके फेड की इफेक्ट जो है वो ड्यूरेशन जो है वो इंक्रीज़ होती जाएगी। ठीक है, अगर आप इसको कम करते जाएंगे तो आप यहाँ से भी अपने फेड को एडजस्ट कर सकते हैं। ठीक है, इसी तरह फेड आउट को भी आप इसी तरह एडजस्ट कर सकते हैं। अपने ऑडियो वीडियो के लिए आप दोनों के लिए प्रोसेस सेम ही है। ये देखें मैंने चार सेकंड के लिए अप्लाई कर दिया, इतनी देर में हमारी वीडियो जो है फेड आउट हो, तो ये इस तरह प्रोसेस होता है। ठीक है, ये भी आप एडजस्ट कर सकते हैं। तो ये था कि आप किस तरह फेड इन और फेड आउट इफेक्ट अप्लाई करते हैं। जी हाँ गाइस, तो अब मैं आपको सिखाने जा रहा हूँ कि how to apply transitions and create slide show in shotcut video editor. तो आपने ये कैसे करना है, ट्रांजिशंस कैसे अप्लाई करनी है। मेरे पास चार डिफरेंट इमेजेस हैं। आपने जो सेकंड वाली इमेज है इसको ऐसे ड्रैग करना है पहले वाली इमेज पे। ठीक है, जैसे ही आप इस पर ड्रैग करेंगे हमारे पास एक ट्रांजिशन अप्लाई हो जाएगी। आप नेक्स्ट वाली इमेज को भी आपने इसी तरह ड्रैग करना है पिछले वाली पे, उस पर भी ट्रांजिशन अप्लाई हो जाएगी। इस तरह आपने नेक्स्ट वाली को इस तरह अप्लाई करना है तो ये ट्रांजिशन जो है वो अप्लाई होती जाएंगी। अब ये ट्रांजिशंस की अगर आप प्रॉपर्टीज़ देखना चाहते हैं तो आपने ट्रांजिशन को सिलेक्ट करना है और यहाँ से प्रॉपर्टीज़ पे चले जाना है। यहाँ पे पहले फिल्टर्स हैं, प्लेलिस्ट है और यहाँ पे हमारे पास प्रॉपर्टीज़ हैं। प्रॉपर्टीज़ में जाकर देखें तो हमारे पास यहाँ पे डिज़ॉल्व वीडियो है, यहाँ पे लिखा हुआ है डिज़ॉल्व। यहाँ पे आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं अपनी जो ये ट्रांजिशन की टाइप है, इसको आप चेंज कर सकते हैं, ठीक है। मैं अभी इसको प्ले करके दिखा देता हूँ। ये हमारे पास देखें कि ट्रांजिशन जो हैं वो अप्लाई हो रही हैं, इनकी आप ड्यूरेशन जो है ट्रांजिशन की इस तरह अप्लाई ज़्यादा भी कर सकते हैं ताकि ये ज़्यादा देर तक शो हों। ये भी इसको हम देखते हैं, ये देखें ट्रांजिशन अप्लाई हुई, ठीक है। इसके बाद अगर हम सेकंड वाली ट्रांजिशन की प्रॉपर्टीज़ पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पे मैं ट्रांजिशन जो है वो डबल एरेस कर देता हूँ, तो इसको भी थोड़ा सा इंक्रीज़ कर देता हूँ ताकि आप इसको क्लियर देख सकें। ये हमारे पास ट्रांजिशन अप्लाई हो चुकी हैं। आप यहाँ से ट्रांजिशंस को इजीली अप्लाई कर सकते हैं अपनी वीडियो या अपनी इमेजेस पे और अपनी वीडियो को एक्सपोर्ट कर सकते हैं। जी हाँ गाइस, तो अब हम सीखने जा रहे हैं how to add text in shotcut video editor. किस तरह आप टेक्स्ट को लेके आते हैं। अगर आप कंप्लीट फाइल पे यानी कि आपकी कंप्लीट वीडियो है उस पर अप्लाई करना चाहते हैं तो वो कैसे अप्लाई करेंगे, या अगर आप कट करके पीसेस पे अप्लाई करना चाहते हैं तो वो कैसे अप्लाई करेंगे। क्लिप्स पे भी आप अप्लाई कर सकते हो, कंप्लीट वीडियो पे भी अप्लाई कर सकते हैं। वीडियो को आपने सेलेक्ट कर लेना है, फिल्टर्स में चले जाना है, यहाँ पे आपने लिखना है टेक्स्ट। यहाँ पे आपने टेक्स्ट लिखा, सिंपल टेक्स्ट भी सिलेक्ट कर सकते हैं और रिच टेक्स्ट भी सिलेक्ट कर सकते हैं। मैं सिंपल टेक्स्ट पे क्लिक करता हूँ तो हमारे पास टेक्स्ट जो है वो आ जाएगा। यहाँ पे हमारे पास टेक्स्ट शो हो रहा है। यहाँ पे हमारे पास नीचे देखें तो टाइम कोड यहाँ पे लिखा हुआ है, टेक्स्ट में लिखा हुआ है टाइम कोड, ठीक है। इसको अभी हम कर लेते हैं, यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ, अभी मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ प्लीज़। अभी मैं आपको एक अच्छी सी चीज़ बना के दिखा देता हूँ, subscribe 5G educators YouTube YouTube channel, ये आ गया। अब ये देखें कि नीचे एक हल्की सी बार आ रही है। अब इसको थोड़ा सा नीचे ड्रैग करें तो यहाँ पे हमारे पास फॉन्ट का कलर भी आ रहा है, ठीक है। फॉन्ट कलर है यानी कि आप अपनी राइटिंग का जो कलर है वो चेंज करना चाहते हैं, इसको अभी वाइट ही रहने दें ताकि मैं अभी आपको बहुत ही अच्छी चीज़ बना के दिखाने जा रहा हूँ। इसके बाद हमारे पास है आउटलाइन। आउटलाइन वो है जो टेक्स्ट के अराउंड शो हो रही होती है। यहाँ पे मैं अभी आउटलाइन को हाईलाइट करने के लिए मैं यहाँ पे कोई भी कलर जो है वो अच्छा सा सिलेक्ट कर लेता हूँ। ये मैंने कर लिया। आउटलाइन की जो मैं वैल्यू है यहाँ पे कर देता हूँ, इंक्रीज़ करके थर्टी कर देता हूँ, तो आप जो है वो स्क्रीन पर देख सकते हैं कि टेक्स्ट पे जो है वो आउटलाइन किस तरह शो हो रही है। यहाँ पर आप देखते हैं जूम करके, यहाँ पे हमारे पास आउटलाइन शो हो रही है। तो गाइज़ यहाँ पे आप फॉन्ट का जो है वो चेंज कर सकते हैं, आप फॉन्ट का स्टाइल चेंज कर सकते हैं। यहाँ से आप कोई भी फॉन्ट जो है वो चूज़ कर सकते हैं। यहाँ से बोल्ड इटैलिक कर सकते हैं, ठीक है। और इस पर इफेक्ट्स वगैरह स्ट्राइक आउट और स्ट्राइक लाइन जो है, अंडरलाइन जो है वो अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ से आप बेसिक इस पर कर सकते हैं। मैं इसको बोल्ड कर दिया। अभी यहाँ पे देखें तो मैं एक चीज़ और आपको क्रिएट करके दिखाने जा रहा हूँ। यहाँ पे हमारे पास बैकग्राउंड की ऑप्शन है, बहुत ही अच्छी ऑप्शन है। यहाँ पे आपने इसको करना है सिंपली क्लिक एंड यहाँ पे मैं ब्लैक बैकग्राउंड जो है वो अप्लाई कर लेता हूँ, इसको कर देता हूँ ओके। तो हमारे पास देखें कि बैक बैक पे हमारे टेक्स्ट पे एक वाइट बैकग्राउंड आ चुकी है। इसको मैं अभी कर देता हूँ सिंपली रेड। जब आपको रेड करके दिखाऊंगा तो ये ज़्यादा हाईलाइट हो जाएगा। यहाँ पे देखें कि अब ये इफेक्ट जो है वो अपनी वीडियो पे अप्लाई कर सकते हैं। मोस्टली क्रिएटर्स आप देखते होंगे कि इस तरह उन्होंने एक नीचे लिखा होता है जहाँ पे आप लिखा होता है 5G EDUCATORS या जो भी आपके चैनल का नाम है सब्सक्राइब कर लें, ये चीज़ें जो हैं वो यहाँ से सिंपली आप अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ से आप बैकग्राउंड और यहाँ पे मैं अभी इसका जो है आउटलाइन को ख़त्म करता हूँ, तो आउटलाइन जब आप थिकनेस ख़त्म करेंगे तो हमारा जो टेक्स्ट है वो क्वालिटी में आपको शो होगा, ठीक है। ये आप इस जब आप फाइल एक्सपोर्ट करेंगे तो आपका टेक्स्ट जो है वो नीचे इस तरह एक्सपोर्ट हो जाएगा। जी हाँ गाइस, तो अब मैं आपको सिखाने जा रहा हूँ how to apply chroma key and how to remove green screen in shotcut video editor. तो गाइस सबसे पहले आपने यहाँ पे ट्रैक ऑपरेशंस में आ जाना है, उसी तरह जैसे कि मैंने आपको पहले बताया था, और यहाँ पे आपने करना है ऐड वीडियो ट्रैक। यहाँ पे आपने ऐड वीडियो ट्रैक कर लिया, हमारे पास एक न्यू ट्रैक आ गया। इसके बाद आपने अपनी वो फाइल ओपन करनी है जो कि ग्रीन स्क्रीन इंक्लूड करती है, जिसमें ग्रीन स्क्रीन है। इसको मैंने सिंपली ओपन कर लिया। इसको आपने इसके ऊपर यहाँ पे लेके आ जाना है, यहाँ पे इंसर्ट करवा लेना है। यहाँ पे अब हम इसका करेंगे ग्रीन स्क्रीन यहाँ पे रिमूव करेंगे। इसको मैं अभी थोड़ा सा जूम कर लेता हूँ, ये हमारे पास, ठीक है। यहाँ पे हम इसकी ग्रीन स्क्रीन जो है वो रिमूव करके सिखाएंगे आपको। यहाँ पे आप इस वीडियो को सिलेक्ट कर लेना है, फिल्टर्स में चले जाना है। यहाँ पे आपने फिल्टर ऐड करना है क्रोमा की का, C H R O chroma key, ठीक है। हमारे पास क्रोमा की सिंपल भी है और एडवांस भी है। सिंपल पे आपने सिंपली क्लिक करनी है और आपने जो कलर है वो सिलेक्ट करना है। यहाँ से आपका जो भी कलर होगा वो आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पे ग्रीन ऑटोमेटिकली है। अब ये हमारे पास देखें कि हमारे पास जो है वो हमारी जो ग्रीन स्क्रीन है वो अप्लाई हो चुकी है, ठीक है। इसको आप सिंपली इसी तरह अपनी वीडियो पे अप्लाई कर सकते हैं। जी हाँ गाइस, तो यहाँ पे आप हम सीखेंगे अपनी वीडियो को फाइनली एक्सपोर्ट करना। यहाँ पे हमारे पास ऑप्शन है ऊपर एक्सपोर्ट की, इस पे आपने आके करनी है क्लिक, और यहाँ से आपने यहाँ पे नीचे यहाँ पे प्रॉपर्टीज़ में प्रेजेंट्स प्रेजेंट्स में देखें तो हमारे पास लिखा हुआ है प्रीसेट्स में, सॉरी देखें तो यूट्यूब लिखा हुआ है। यहाँ पे आपने क्लिक कर लेनी है। इसके बाद आपने क्लिक करनी है एडवांस्ड पे, यहाँ पे लिखा हुआ है एडवांस्ड, यहाँ पे एडवांस पे क्लिक करनी है और यहाँ पे आपने फॉर्मेट सेलेक्ट करना है एम पी फोर, यहाँ पे आपने एम पी फोर सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। इसको आप देख लें। एम पी फोर सेलेक्ट करने के बाद यहाँ से आपने रेजोल्यूशन ये सिलेक्ट कर लेनी है नाइन ट्वेंटी और टेन एटी। यहाँ से एस्पेक्ट रेशो सेलेक्ट कर लेनी है, फ्रेम्स थर्टी पर सेकंड कर लेने हैं, फ्रेम्स थर्टी यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है और इसको ऐसे ही नीचे रहने देना है। और यहाँ पे आपने इसको सिंपल ऑडियो और ऑडियो की सेटिंग्स भी आप यहाँ से कर सकते हैं और यहाँ पे कोडेक की भी सेटिंग कर सकते हैं। इसको आप सिंपल यहाँ पे रहने दें, ठीक है। बाकी चीज़ें ठीक हैं। यहाँ पे आपने इसको करना है एक्सपोर्ट, ठीक है। एक्सपोर्ट पे क्लिक करनी है, एक्सपोर्ट फाइल, और यहाँ से आपने अपनी ब्राउज़ करना है जिस जगह पे आप लोकेशन पे एक्सपोर्ट करना चाहते हैं। ये मेरे पास लोकेशन है डेस्कटॉप, इस पर मैं वीडियोज़ में यहाँ पे एक्सपोर्ट करना चाहता हूँ। यहाँ पे मैंने सेव कर दिया तो हमारी जो वीडियो है एक्सपोर्ट होना शुरू हो जाएगी। तो गाइस इसके बाद अपनी वीडियो को आप अपलोड कर सकते हैं। अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा या अगर आपको मेरा ट्यूटोरियल पसंद आया तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thanks for watching this video. अल्लाह हाफिज़।